आप सभी को रेमो का नमस्कार। Geometry के इस लेसन में आपका हार्दिक स्वागत है, जिसमें हम सर्कल के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो देखिए, क्वेश्चन जो आपके सामने लिखा हुआ है, जिसमें एक आपको स्केलिन ट्राइंगल दिया है और उसमें बहुत सारे सर्कल्स को बेस पे जो 9 सेंटीमीटर का साइड है उस पर स्टैक किया गया है, इक्वल रेडियस है इनके। तो देखिए, ये क्वेश्चन मैं आपको मेंसुरेशन में कराऊंगा। इसके पहले इसका थोड़ा डिटेल डिस्कशन करना पड़ेगा ताकि आपको थियरी क्लियर हो और जो पैकिंग होती है सर्कल्स की इस तरह से, वो हम आपको थोड़ा सा डिटेल में बताएंगे मेंसुरेशन के चैप्टर में। तो ये क्वेश्चन मैं अभी छोड़ रहा हूँ और ये बाद में होगा आपका। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक फिगर आपको दिया हुआ है जिसमें ट्राइंगल पी क्यू आर की बात की जा रही है। ये राइट एंगल है पी पे, ये वाला एंगल आपका राइट एंगल हो गया। सेंटर जो कह रहा है इन सर्कल का इस गिवन ट्राइंगल में है वो ए ओ है, तो ये ओ सेंटर वाला जो सर्कल है वो इसका इन सर्कल है राइट एंगल ट्राइंगल का। देखो आप तीनों साइड्स को टच भी कर रहे हैं। फिर कह रहा है आपको एक ओ वन सर्कल है, एक ओ टू सर्कल है, ये भी ड्रॉ किया गया है और ये टच कर रहे हैं इस इन सर्कल को और साथ ही साथ ट्राइंगल की दो साइड्स को भी टच कर रहे हैं। कुछ बातें बताई गई हैं कि आपके जो इन सर्कल का रेडियस है वो आपका वन है, यानी इसका रेडियस आपको वन दिया हुआ है, तो मैं कहूँगा कि ये लेंथ मेरी वन हो गई। यही तो होता है साइड से जो डिस्टेंस होती है वो आपको प्रोवाइड की है वन, राइट। और आपको कहा गया है कि जो बी आर है और बी क्यू है, बी आर और बी क्यू का जो रेशियो है वो टू रेशियो थ्री आपको प्रोवाइडेड है। कह रहा है बताओ आर वन और are to का रेशियो क्या होगा, जहां पर आर वन कह रहा है कि रेडियस है आपका जो सर्कल है जिसका सेंटर ओ वन है, और are to किसका रेडियस है, उस सर्कल का जिसका सेंटर आपका ओ टू है। ठीक है, अब देखिए इस क्वेश्चन को करने के पहले देखिए जो चीज़ें दी हैं उनको रिप्रेजेंट करते हैं, और जिस तरह का ऑप्शन है, राइट, आपको लग रहा होगा कि कितना कॉम्प्लेक्स है कैलकुलेट करना। यस, थोड़ा कैलकुलेटिव ज़रूर है ये क्वेश्चन, तो वो डिबेटेबल है कि भाई ये आपके टीयर टू में आ सकता है या नहीं आ सकता है, पर इसको सॉल्व करेंगे काफ़ी कुछ आपको लर्निंग मिलेगी। देखिए पहली चीज़ तो आपको जो दिया हुआ था वो यही दिया हुआ था कि बी आर जो है आपका ये अगर टू है तो बी क्यू आपका थ्री है, तो can I say it is two x and three x. कोई शंका यहाँ पर होनी नहीं चाहिए कि भाई ये टू एक्स और थ्री एक्स नहीं है, ये होंगे। लेंथ ऑफ टेंजेंट आपको पता है इक्वल होती है, तो जो क्यू बी है आपका क्यू से बी तक है वही आपका क्यू ए भी होगा। तो ये भी लेंथ आपकी कितनी होगी, ये लेंथ आपकी कितनी होगी, थ्री एक्स ही होगी। सिमिलरली, और ये लेंथ आपको पता है वन है, पी ए वन है। साथ ही साथ जो आपका बी आर है वही आपका आर, और ये पॉइंट जो भी है, इस पॉइंट का नाम नहीं तो एल कर देते हैं, आर एल होगा, तो ये लेंथ भी आपकी टू एक्स होगी और ये वन होगा। तो अगर आप खुद जरा इत्मीनान से देखें यहाँ पर, तो आपको ये लेंथ पूरी पता लग गई कि ये लेंथ कितनी है टू एक्स प्लस वन, ये लेंथ कितनी है थ्री एक्स प्लस वन। अब देखो आप यहाँ से एक चीज़ निकाल सकते हो, वो है एक्स की वैल्यू, है ना। और एक्स की वैल्यू कैसे आएगी देखना ध्यान से। अभी आप ओ वन और ओ टू को भूल जाइए, आपके सामने सिचुएशन क्या है मैं आपको बता रहा हूँ। सिचुएशन ये है कि ये आपको मिल गया थ्री एक्स प्लस वन, ये आपको मिल गया टू एक्स प्लस वन, और आपको ये इन सर्कल इसका पता है, और वो इन सर्कल आपको कितना दिया हुआ है कि इसका रेडियस क्या है, वन, इसका रेडियस आपको दे दिया वन। आप मुझे बताओ कि अगर इन सर्कल का रेडियस आपको मालूम है तो क्या आप एक्स की वैल्यू निकाल सकते हो? यस। कैसे निकाल सकते हो? आप कहोगे कि जो भी इन रेडियस होता है, जो भी इन रेडियस होता है वो इन रेडियस क्या होता है, वो इन रेडियस आप पहले यहाँ पर ये वैल्यू निकाल लो। इसका वैल्यू अगर आप निकालते हो तो ये होगा this square plus this square. करो जरा, यहाँ से मिलेगा फोर एक्स स्क्वायर, यहाँ से मिलेगा नाइन एक्स स्क्वायर, या कितना मिलेगा फोर और नाइन कितना हो गया, आप कहोगे यहाँ हो जाएगा थर्टीन एक्स स्क्वायर। ठीक है, मैं एक तरीका बता रहा हूँ कि आप ये हाइपोटेनस पहले निकाल लो और हाइपोटेनस निकालने के बाद आप इसको कैलकुलेट करो। P plus B minus H divided by two करके निकलता है, वहाँ से देखो। पर आपको दिख रहा होगा कि भाई वो तो काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, क्योंकि फिर, अ, हमें सॉल्व करने के लिए इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, देन हमें स्क्वायर करना पड़ेगा। हाँ वो तो करना पड़ेगा, बट वो इतना पेनफुल आपके लिए होगा नहीं। ठीक है, तो या तो आप वो कर लो, मैं बताता हूँ आपको क्या बनेगा एक्सप्रेशन, देख लो आप। तो ये हो गया आपका थर्टीन एक्स स्क्वायर, यहाँ से देखो बनेगा फोर एक्स, यहाँ से बनेगा सिक्स एक्स, तो ये हो जाएगा आपका टेन एक्स प्लस ये बनाएगा टू, तो ये हो गया आपका हाइपोटेनस। अब आप कहोगे इन रेडियस जो होता है वो P plus B minus H होता है, तो आप कहोगे ये बन जाएगा P two x plus one, three x plus one बने five x plus two, right, minus root of thirteen x square plus ten x plus two divided by, divided by क्या होता है आपका P plus B minus H divided by क्या होता है टू, राइट। तो ये वैल्यू जब मैंने आपके सामने लिखी तो आपको अब क्या करना है कि यहाँ से इसको सिंप्लीफाई करना है, तो ये इक्वल टू क्या हो जाएगा टू, टू से टू कैंसिल भी हो जाएगा। आपको अल्टीमेटली मिलेगा कि five x is equal to thirteen x square plus ten x plus two. तो इतना मुश्किल नहीं था इतना आपको लग रहा था। और यहाँ से आपको सिंपल सी बात यह है कि अगर स्क्वायर किया है आपने तो ये ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर बन जाएगा। स्क्वायर रूट हटाने के लिए स्क्वायर किया होगा ना आपने, तो यहाँ पर अल्टीमेटली आपको क्या मिल रहा है देखिए, twelve x square minus ten x minus one बराबर ज़ीरो, या मैं कहूँ कि यह है six x square minus five x, sir ये टू ही है, माइनस वन बराबर ज़ीरो, ये एक्सप्रेशन बन गया। अब आप इसका चाहो तो टू और थ्री से फैक्टराइजेशन कर लो, right, that is very simple, क्योंकि ये फाइव बनाना है ना मुझे, तो फाइव बनाना है तो मैं टू और थ्री करके इसका फैक्टराइजेशन कर सकता हूँ। तो अब अगर मैं फैक्टराइज करूँगा, अगर मैं फैक्टराइज करूँगा तो मुझे देखना है कि भाई x की वैल्यू क्या आएगी। तो क्या टू थ्री यहाँ लगा सकते हो आप? नहीं, क्योंकि यहाँ सिक्स और माइनस वन है तो ये माइनस सिक्स बनेगा। मुझे अगर जाना भी कुछ है तो मैं जाऊँगा सिक्स और माइनस वन एक्चुअली, या कहूँ माइनस सिक्स प्लस वन। तो यहाँ से जो रूट्स निकलेंगे वो एक तो x की वैल्यू आ जाएगी वन और एक x की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन अपॉन सिक्स।
राइट। देखो ध्यान से क्या वैल्यू आ रही है, x की वैल्यू एक तो आ रही है वन, क्योंकि आप इसको फैक्टराइज करोगे तो आप ऐसे लिखोगे six x square minus six x plus x minus one बराबर ज़ीरो। क्लियर। तो यहाँ से अगर आप सिक्स एक्स कॉमन लेते हो तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस वन और यहाँ बचेगा एक्स माइनस वन बराबर ज़ीरो। तो एक्स की वैल्यू एक तो माइनस वन बाई सिक्स आ रही है और एक वन आ रहा है। माइनस तो हमें एक्स लेना ही नहीं है क्योंकि जो हमारा एक्स है वो पॉजिटिव होना चाहिए, डिस्टेंस को रिप्रेजेंट कर रहा है। एक्स की वैल्यू वन आ गई। तो ये एक पहला इंपॉर्टेंट ऑपरेशन आपको इस क्वेश्चन में परफॉर्म करना है to get that value of x. ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इस क्वेश्चन का, ठीक है, जो आपको कैलकुलेट करना है। इसको आप दूसरे तरीके से भी लगा सकते हैं कि आप एरिया फॉर्म यूज़ करते तो भी एक्स की वैल्यू निकल आती। एरिया फॉर्म कैसे? देखो आप कहते हैं कि टोटल जो ट्राइंगल का एरिया है, टोटल जो ट्राइंगल का एरिया है वो क्या है, आर इंटू एस, ठीक है। सेमी पेरीमीटर एक्स के टर्म में आ जाएगा, आर आपको दिया हुआ है, और वो टोटल एरिया आप कैसे लिख सकते हो, देखो आप इस पॉइंट को यहाँ से ज्वाइन कर लेते, ऐसे ज्वाइन कर लेते, इसको मैं यहाँ से मिला दे रहा हूँ, इस पॉइंट को आप यहाँ से ज्वाइन कर देते हो, मैं मिला देता हूँ। तो आप अगर इस ट्राइंगल का एरिया लिखते, ठीक है, और इसको डबल करते, ये एरिया क्या होता है आप बताओ, एरिया क्या होगा, half into three x into one, होता कि नहीं होता? और यही एरिया यहाँ भी आता, half into three x into one, या मैं कुल मिला के कहूँ कि ये एरिया है थ्री एक्स इंटू वन, तो कोई परहेज है नहीं होना चाहिए। तो आप कहते हैं ये है आपका थ्री एक्स इंटू वन। ये एरिया मैं पूछता क्या है, तो आप कहते हैं ये एरिया होगा half into two x into one, क्योंकि अल्टीट्यूड तो वन है ना, तो ये बन जाता है टू एक्स इंटू वन। तो आप कहते हैं इसका पूरा एरिया है थ्री एक्स, इसका पूरा एरिया है टू एक्स, यानी ये एरिया कितना हो गया आपका, आप कहते हैं फाइव एक्स, फाइव एक्स हो गया, प्लस इसका एरिया कितना है आपको हो गया one, so five x plus one, right. तो ये टोटल एरिया बना, एक तरीका था। अब दूसरा, या तो इसको आप आर इंटू एस लिख दो इक्वल टू, या फिर आप सिंपल सा बोल दो कि भाई इसका जो एरिया होगा आप, वो मुझे पता है half into base into height होगा, तो half into two x plus one into three x plus one, ये कर दो। एंड then आपको क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई कर लेना है, यही सेम क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल जाएगी। तो तरीका आप कोई भी अपना लो, अल्टीमेटली आपको x की वैल्यू मिल जाएगी, मेरा कहने का मतलब है। तो देखिए पहला टास्क हमने सॉल्व कर लिया और मैं सारी चीज़ें यहाँ से हटा दे रहा हूँ, इसलिए हटा दे रहा हूँ ताकि हमें बोर्ड पे और स्पेस चाहिए। अब हमें x की वैल्यू पता चल गई तो हमने पहला स्टेप पार कर लिया, पहला पड़ाव पार कर लिया। अब हम मूव करेंगे और हम देखेंगे भाई आगे की वैल्यूज़ कहाँ से आएंगी, है ना, क्या निकालना है, कैसे निकालना है। x जैसे ही वन आ गया, आपको पता है क्या मिल गया, आपको मिल गया कि आर बी की जो लेंथ है वो टू के बराबर है। सिमिलरली दिस आर और what ever point is this, ये भी टू के बराबर है। ये आपका आर ए यहाँ थ्री के बराबर हो गया और ये लेंथ भी आपका थ्री के बराबर हो गया। ये जानकारी हमें मिल गई कि हाइपोटेनस हमारा कितना हो गया, फाइव हो गया, राइट। सो एक्चुअल में आपको जो वैल्यू यहाँ पर मिली है थ्री और टू, अब मैं आपको कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा जो आप पहले से जानते हो, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। ये वन हो गया और ये वैल्यू भी क्या हो गई, वन हो गया, ठीक है।
अब देखो आप सोच रहे होगे कि भाई ये तो x की वैल्यू हमने निकाली क्वाड्रेटिक सॉल्व करके, क्या कोई और छोटा तरीका था? यस, अगर आप थोड़ा दिमाग लगाते तो। मैंने आपको बोला है कि राइट एंगल ट्रायंगल के केस में अगर कभी भी इन रेडियस वन आता है, राइट एंगल ट्रायंगल के केस में कभी भी इन रेडियस वन आता है, तो एक पॉसिबल आपका ट्रायंगल होता है थ्री फोर फाइव। ये मैंने आपको ध्यान से देखो तो याद करवाया, आपको बोला कि ये ध्यान रखो कि थ्री फोर फाइव के केस में इन रेडियस क्या होता है, वन होता है। अब आपको अगर ये ध्यान होता तो आप खुद ही सोचते कि भाई ये अगर मेरी वैल्यू वन है, ये वैल्यू मेरी वन दी हुई है क्वेश्चन में, और यहाँ थ्री रेशियो टू रेशियो रखना है, तो फाइव को अगर मैं थ्री रेशियो टू में बांट दूँ तो ये थ्री बना, ये टू बना, ये थ्री बना, ये टू बना, और ये लेंथ क्या हो गई फिर थ्री और टू, और देखो आप थ्री फोर फाइव का ट्रायंगल बन गया। तो वहाँ पर आपको कोई भी क्वाड्रेटिक सॉल्व नहीं करनी पड़ती जो आपने किया। मैं आपको दिखा रहा हूँ कि स्मार्टनेस होने से कैसे आप अपने आप को बचा सकते हैं ज़्यादा कैलकुलेशन करने से। तो you could have easily got three four five, one in radius दिया है तो हम पहले उस ट्रायंगल के बारे में सोचेंगे, सारी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है तो वही ट्रायंगल है। अब शुरू हुआ हमारा नेक्स्ट स्टेप कि भाई आर वन और आर टू कैसे निकले। तो बहुत आसान है, ये भी आप ध्यान से देखना, मैं बताता हूँ। यहाँ पर आप मुझे बताओ कि ये जो वैल्यू है मेरी, ये are to है या नहीं है? आप कहोगे बिल्कुल है। इस लेंथ को क्या बोलते हैं? यह है कॉमन टेंजेंट, यह है length of the common tangent. Common tangent की लेंथ क्या होती है? टू रूट ए बी। अगर सर्कल का रेडियस ए और बी है तो टू रूट ए बी होता है। यहाँ पर आप खुद देखो इसका रेडियस वन है, इसका रेडियस are to है, तो आप कहोगे ये लेंथ होगी आपकी टू रूट are to. ऐसे ही इतनी सी जो लेंथ है कॉमन इन दोनों के बीच में, ये होगी two root R one, same expression, क्योंकि इसका रेडियस आर वन है। आर वन और वन रेडियस वाले सर्कल के बीच में कॉमन टेंजेंट की लेंथ पता है मुझे। अब आप कहोगे इसको ऐसे ज्वाइन करेंगे और इसको हम ऐसे आगे बढ़ाएंगे, तो मैं अब इंटरेस्टेड हूँ केवल ये लेंथ जानने में। मैं थोड़ा नाम दे देता हूँ कि आपको कंफ्यूजन ना हो। इस पॉइंट को मैं थोड़ी देर के लिए बोलता हूँ के, इस पॉइंट को मैं बोलूँगा लेट्स से एल, ठीक है। अब आप जरा मुझे बताओ कि आर के की डिस्टेंस क्या होगी। आप कहोगे पूरी डिस्टेंस टू थी और ये आपका टू आर वन है, टू कॉमन होगा, ये होगा one minus root R one, ये इतनी लेंथ होगी इसकी। सिमिलरली मैं यहाँ आऊँगा और यहाँ मैं कहूँगा ये लेंथ क्या है, तो आप कहोगे ये लेंथ होगी आपकी three minus two root R two, ये निकल गया। तो आप देखिए सॉल्व करते हैं यहाँ पर क्या क्या चीज़ें मुझे मिलने वाली है। आप कहोगे कि देखो अगर मैं दो ट्राइंगल में लिख रहा हूँ और वो ट्राइंगल है आपका ओ ए क्यू और आपका ट्राइंगल जाएगा ओ टू एल क्यू, ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर हैं, राइट, क्योंकि ये 90 डिग्री है और एक एंगल कॉमन है, सिमिलर हो गए। तो अब इसमें देखिए रिलेशनशिप में क्या लिख रहा हूँ कि दोनों जो परपेंडिकुलर साइड्स हैं, जैसे यहाँ पर परपेंडिकुलर साइड्स आपकी क्या हैं, देखो ये पूरी लेंथ जो है क्यू ए वो थ्री के बराबर है, तो मैं लिख रहा हूँ थ्री अपॉन वन थ्री, मतलब ये बेस मान लेता हूँ, ये परपेंडिकुलर हो गया थ्री अपॉन, यहाँ इस ट्राइंगल में छोटे वाले ट्राइंगल में बेस क्या है आपका three minus two root R two आपका बेस है, और ऊपर वाले ट्रायंगल में मतलब परपेंडिकुलर साइड यहाँ पर क्या है, आर टू है। अब देखो यहाँ पर ये आपकी क्वाड्रेटिक आपको दिख नहीं रही पर है, क्योंकि आर टू की पावर वन भी है और आर टू की पावर वन बाई टू भी है। तो मुझे यहाँ से आर टू कैलकुलेट करना पड़ेगा और कोई चारा मेरे पास नहीं है। सो आर टू कैलकुलेट करने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा ये हो गया मेरा three R two is equal to three minus two root R two, और I will bring this three here, so ये बना देगा three into R two minus one is equal to minus two root R two. अब अगर मैं स्क्वायर करूँगा तो ये बनेगा नाइन, यहाँ से बनेगा R two square plus one minus two R two, ये बना इज इक्वल टू आपका हो गया फोर आर टू। क्लियर। अब बहुत इत्मीनान से देखना आप इस इक्वेशन को, ये आपकी वैल्यू बना देगा nine R two square minus eighteen R two और माइनस फोर आपका हो गया minus twenty two R two plus nine equals to zero. अब मुझे आर टू श्रीधराचार्य जी से ही सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि एट्टी वन है। अब एट्टी वन में आप ट्वेंटी सेवन इंटू थ्री भी करोगे तो भी आपको कुछ खास मिलने नहीं वाला है, ट्वेंटी टू नहीं मिलने वाला है, मेरा कहने का मतलब फैक्टराइजेशन नहीं हो रहा है। ये जाएगा minus B plus minus root B square which is four eighty four minus four A C that is eighty one into four, right. देखो ना ये आपका फोर ए सी बनाएगा ना, तो थर्टी सिक्स इंटू नाइन कह लो, whatever you want, right. तो ये आपका बन जाएगा three hundred twenty four, clear, because ये एटीन आपका सिंपल सा कितना बना, eighty one times four, one sixty two का double, three twenty four divided by two into nine eighteen. Simplify अगर आप करते हो तो यहाँ पर एक तो ये चीज़ हो जाएगी इलेवन प्लस माइनस, क्योंकि ये डिवाइड हो जाएगा टू से, नीचे नाइन तो रहेगा ही रहेगा। इसको ज़रा इंटरेस्टिंगली मैं देखूंगा, राइट, इसको मैं इंटरेस्टिंगली देख रहा हूँ, ये आपका बन रहा है one hundred and sixty. So one hundred sixty जो मेरा है वहाँ से अगर मैं सिक्सटीन को बाहर निकालूंगा तो फोर बाहर आएगा और बनेगा four root ten. So four root ten में टू ये कैंसिल हो रहा है तो बनेगा टू रूट टेन। तो ये मेरा हो गया आर टू। इंटरेस्टिंगली देखना, और चूंकि आर टू मुझे पॉजिटिव रखना है, ये आपको ध्यान रखना है कि R two should be positive, negative तो हो नहीं सकता। अब ये एक चीज़ आपको देखनी है कि क्या आर टू वन से छोटा है या वन से बड़ा है। तो आर टू डेफिनेटली वन से छोटा है क्योंकि आर टू का रेडियस वन से छोटा है। So I will choose not plus but minus, ये आपको समझना है। माइनस क्यों लूंगा आपको पता है, अगर प्लस ले लोगे तो न्यूमरेटर ग्यारह से बड़ा हो जाएगा तो रेडियस एक से बड़ा आ जाएगा, जो कि नहीं चाहिए। सो, अब मेरे काम की चीज़ क्या है कि R two is eleven minus two root ten upon nine. Calculative है पर कोई बात नहीं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, देखते हैं। आर टू की value eleven minus two root ten upon nine आ गई। आर टू निकालने के बाद देखो मैं बाकी चीज़ें हटा दूंगा ताकि मैं आपको अब आर वन दिखा पाऊँ। तो आर वन भी आपके लिए मुश्किल नहीं होगा, वो भी हम फटाक से निकाल लेंगे। पहले मैं बाकी ये चीज़ें हटा दूँ यहाँ से, सो that आपको कोई भी कन्फ्यूज़न ना हो।
Coming to find the R one, exam में एक कोई रेडियस पूछ सकता है आपसे, तो आप कहोगे ये लेंथ अभी मैंने निकाली है और ये लेंथ मैंने क्या निकाली है अभी, ये two into one minus root R one के बराबर है। तो इसको मैं ऐसे अगर ज्वाइन करूँ और ये भी आपका परपेंडिकुलर ही जाएगा, इसमें कोई शंका नहीं है। ऑलराइट, कुल मिला के मतलब कुछ ऐसा है, परपेंडिकुलर है, ये लाइन आपकी परपेंडिकुलर है। तो आप कहोगे यहाँ पर अगर मुझे रिश्ता लिखना हो तो आप कहोगे देखो ये जो लेंथ है पूरी, ये लेंथ है थ्री, ठीक है, ये लेंथ थ्री है, लेकिन मुझे इतनी लेंथ से मतलब है, ये लेंथ है टू। सो आप कहोगे टू अपॉन वन, बड़े वाले ट्राइंगल में टू अपॉन वन जो है, छोटे वाले ट्राइंगल में वही क्या है आपका two into one minus root R one divided by ये वाली length which is R one, which is R one. अब यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम कहेंगे कि two R one is equal to two minus two root R one, two into R one minus one is equal to minus two root R one. फिर हम क्या करेंगे, फिर से फिर हम क्या करेंगे, we will take the perfect square once again. तो अगर हम इसका परफेक्ट स्क्वायर यहाँ से लेते हैं तो आप कहोगे कि पहले तो टू टू सब कैंसिल हो जाएगा और ये बनेगा आर वन स्क्वायर प्लस, ये टू यहीं से काट सकते थे आप, plus one minus two R one is equal to R one. So ultimately बन रहा है R one square minus three R one plus one equals to zero. अगर मैं यहाँ से आर वन निकालूँ तो क्या मिलेगा मुझे, B plus minus root B square minus four A C divided by two, ऐसे करके मिला। So if I look at R one, again मैं माइनस से लूँगा तो three minus root five by two आएगा। क्यों मैं माइनस लूँगा, बिकॉज प्लस लूँगा तो ज़्यादा हो जाएगा वन से, जो कि नहीं है। अब मुझे क्या निकालना है, आर वन का are to से रेशियो। तो एक ही स्टेप बचा हुआ है और वो एक स्टेप क्या है, फाइनल रेशियो निकालना। So R one ratio R two अगर मैं अब कैलकुलेट करूँगा, इसका रेशियो निकालूंगा, तो आपको पता है क्या अल्टीमेट एक्सप्रेशन बचेगा, वो बचेगा थ्री माइनस रूट फाइव और ये नाइन आपका ऊपर आएगा डिवाइडेड बाई ये टू इंटू क्या बनेगा, eleven minus two root ten. अब अगला स्टेप आपको पता है क्या है, आपको करना है रेशनलाइज। तो अगले स्टेप में आप अगर रेशनलाइज करने गए तो आप यहाँ पर eleven plus two root ten से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर भी eleven plus two root ten से आप मल्टीप्लाई करोगे तो देखना डिनोमिनेटर पहले क्या कन्वर्ट हो जाएगा, one twenty one minus four into ten forty, right. So one twenty one minus forty अगर मैं करूँगा तो मुझे मिलेगा एट्टी वन। तो ये बनेगा टू इंटू एटी वन और आप खुद देखो नाइन से कैंसिल होगा तो ये अल्टीमेटली रह जाएगा टू इंटू नाइन, ठीक है। ये चीज़ आपको समझना है, ये कैंसिल हुआ पूरा और डिनोमिनेटर में सिर्फ बचेगा two into nine ultimately. Numerator में देखिए क्या बचेगा, इलेवन इंटू थ्री आपका हो जाएगा थर्टी थ्री, फिर आपका देखो इलेवन रूट फाइव तो आएगा लेकिन माइनस साइन के साथ आएगा, minus eleven root five. So eleven into three thirty three minus eleven root five, फिर आपका आएगा two into three six root ten positive sign के साथ, और माइनस आपका क्या होगा, टू रूट, देखना यहाँ फिफ्टी है, माइनस टू रूट फिफ्टी बनेगा, उससे फाइव बाहर निकाल सकते हैं, राइट। तो ये अल्टीमेटली हो जाएगा ten root two minus ten root two. तो ये आपका हो गया आंसर। ये आंसर हुआ नहीं, ये आपका आंसर हुआ सी ऑप्शन। दो प्लस में है थर्टी थ्री और सिक्स रूट टेन, दो माइनस में है इलेवन रूट फाइव और ten root two divided by eighteen, C option हुआ। तो देखिए क्वेश्चन अनडाउटली बहुत कैलकुलेटिव है, it's very very lengthy and calculative, but again I am saying कि one there will be so many easy questions, one question can be there, find R one और आर टू, एक वैल्यू निकलवा सकते हैं आपसे एग्जाम में, दोनों का रेशियो बहुत लंबा हो जाएगा, बेटर है स्किप कर दो एग्जाम में अगर, अ, नहीं आता है तो। बट एनीवेज सवाल देख के रखोगे, क्या पता थ्री फोर फाइव फिर से रिपीट हो जाए, तो it will be much easier for you to follow these steps, that's why these questions are there. तो उम्मीद करता हूँ आप इनका इस्तेमाल करोगे, या कोई पार्ट इसका पूछ सकते हैं जो हमने सिमिलैरिटी लगाई है उससे रिलेटेड कुछ आ सकता है, just be ready for it. देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि ई जो है ना एक पॉइंट है साइड ए डी पे और ए बी सी डी एक रेक्टेंगल है, तो दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग कि ए बी सी डी एक रेक्टेंगल है, और कह रहा है कि डी ई आपका सिक्स के बराबर है, डी ई सिक्स के बराबर है, और जो आपका डी ए है पूरा, ये पूरा एट के बराबर है, क्लियर, पूरा एट के बराबर है, तो ये मैं एट यहाँ लिख दे रहा हूँ, पूरा एट है। डी सी आपका सिक्स के बराबर है, तो ये भी सिक्स के बराबर है। सी ई को एक्सटेंड किया गया कि एफ पे मिल रहा है सरकम सर्कल पे। बी एफ की लेंथ निकालनी है हमें, बी एफ की लेंथ कैलकुलेट करनी है। अब देखो जरा कुछ ऑब्जर्वेशन जो है इंटरेस्टिंग वो मैं आपको दिखाता हूँ। अगर मैं यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करूँ ऐसे ऐसे, ये सिक्स है, ये भी सिक्स, ये सिक्स है ऊपर तो ये भी सिक्स, क्लियर, एक स्क्वायर बनेगा आपका। तो ये लेंथ आपकी स्क्वायर का डायगोनल हो जाएगी, सिक्स रूट टू बनेगा। इवन स्क्वायर देखने की ज़रूरत थी नहीं आपको, जब ये एंगल 45 डिग्री दिया है तो ये सिक्स सिक्स और रेक्टेंगल है तो 90 डिग्री होगा ही, सिक्स रूट टू लिख सकते हैं इतनी लेंथ को। अब देखिए मैं जो लिखने जा रहा हूँ वो आपको समझना है कि मैं कहूँगा ई एफ की जो लेंथ है ना ये रूट टू के बराबर होगी। आप कहोगे ये कैसे लिख दिया, ध्यान से ज़रा फोकस करो, D E into E A, D E into E A क्या आपका सी ई इंटू ई एफ के बराबर होगा या नहीं, क्योंकि डी ए एक कॉर्ड है, सी एफ भी एक कॉर्ड है और कॉर्ड का इंटरसेक्शन ई पॉइंट पे हो रहा है, ये पता है हमें। तो डी ई आपका अगर आ गया six root two into E A, जो मुझे मैंने लिखा अभी रूट टू कैसे आया वो मैं दिखा रहा हूँ अभी आपको। सी की वैल्यू सिक्स है और ई एफ कितना होगा आपका, C E into E A, sorry D into A हो गया आपका, तो ये डी इंटू ए आपका सिक्स इंटू टू है एक्चुअली, सिक्स इंटू टू, और ये आपका सी ई कितना है six root two into E F.
तो यहाँ से आप खुद देख लो ई एफ की वैल्यू कितनी आ गई, रूट टू। तो वही लगाया मैंने P A into P B equal to P C into P D वाला। ई एफ निकल गया। आप कहोगे ई एफ निकाल के क्या कर लेंगे भाई, ई एफ निकाल के क्या कर लेंगे, ये मैं आपको अभी बताता हूँ। अब जरा मुझे बताओ एक बात कि मैं अगर एक लाइन ऐसे खींच रहा हूँ, एक लाइन मैं ऐसे खींच रहा हूँ, आप जरा एक बात बताओ मुझे, मैं आपको कुछ दिखा रहा हूँ वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्यों खींचा है वो भी आपको अभी समझ में आएगा। डीसी सर्कल का एक कॉर्ड है या नहीं है? यस। और ये लाइन मैंने इसलिए खींची क्योंकि ये डायगोनल है, इस डायगोनल की लेंथ मुझे पता है कि टेन है, जैसे टेन, सिक्स और एट से क्या बनता है, टेन डायगोनल हो गया। अब आपसे कुछ कह रहा हूँ, वो ध्यान से देखो कि जो एंगल आपका ये डीसी कॉर्ड यहाँ बना रहा है, क्या वही डीसी कॉर्ड आपका एक एंगल ये भी बना रहा है? आप कहोगे यस, राइट। तो मैं एक्चुअली फोकस कहाँ कर रहा हूँ, मैं फोकस कर रहा हूँ ट्राइंगल आपका डी एफ ई एक ट्राइंगल है मेरे पास, और एक ट्राइंगल है मेरे पास सी और ए ई, ये दो ट्राइंगल है, इन पे फोकस कर रहा हूँ। तो एक एंगल बराबर कर दिया और एक और एंगल है, देखो ध्यान से, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं। तो अगर इस ट्राइंगल में और इस ट्राइंगल में दो एंगल्स बराबर हो गए तो क्या ट्राइंगल सिमिलर होगा? यस, दोनों ट्राइंगल सिमिलर हो गए। अगर ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर हो गए तो मैं आपको कुछ साइड रेशियोज दिखा रहा हूँ, जरा ध्यान से देखना बहुत इत्मीनान से, कि ये जो डीई है आप कहोगे एक में सिक्स है, राइट, जो इक्वल एंगल है ये वाले, इसके सामने की साइड देखो यहाँ पर सिक्स है, और यहाँ पर जो ये एंगल सेम है इसके सामने की साइड क्या है, सिक्स रूट टू है, six upon six root two लिख दिया मैंने। दूसरे इक्वल एंगल के सामने यहाँ साइड क्या है आपका, डी एफ है, और यहाँ साइड क्या है, टेन है। तो यहाँ से मैं डी एफ की वैल्यू निकाल सकता हूँ कि नहीं, फाइव रूट टू, यस, देखो डी एफ की वैल्यू आ गई फाइव रूट टू, मैंने लिख दिया फाइव रूट टू। अब एक चीज़ आपको देखनी है, क्वेश्चन एक्चुअली आंसर आ चुका है, ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है, अब ध्यान से देखो मुझे क्या निकालना था और मैंने क्या निकाल लिया। अब आपको क्या ध्यान से देखना है कि अगर आपको डी एफ पता चल गया सर, डी एफ पता चलने के बाद मैं डी से बी को ज्वाइन कर रहा हूँ, ये क्या होगा, डायगोनल होगा या नहीं होगा, क्या लेंथ टेन होगी, और क्या डायगोनल सर्कमफ्रेंस पे नाइन्टी डिग्री बनाती है, यस। तो अगर मुझे एफ बी निकालना है तो एफ बी कैसे निकलेगा, it will be root of ten square minus five root two का होल स्क्वायर, माइनस होगा कि नहीं होगा, यस। बी एफ की लेंथ होगी ten square minus five root two का होल स्क्वायर, और ये वैल्यू अगर आप निकालते हो तो ये बहुत सिंपल है, यहाँ से आप कहोगे ये वैल्यू हो गई root of hundred minus fifty, root fifty आ गई, और रूट फिफ्टी की वैल्यू क्या होती है, अप्रॉक्स की बात करोगे सेवन पॉइंट जीरो सेवन, राइट। ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है आपको, आप चाहो तो इसे फाइव बाहर ले लो तो फाइव रूट टू बनेगा, तो फाइव इंटू रूट टू आपका हो जाएगा वन पॉइंट फोर वन, है ना।
तो रफली रफ वैल्यू देखनी है तो बी ऑप्शन लगा सकते हैं, right, closer, that is what the answer is going to be, है ना, वेरी सिंपल वन। तो मुश्किल नहीं था बट अच्छा सवाल है जहाँ पर आपको सिमिलैरिटी को आइडेंटिफाई करना है कि कॉर्ड की प्रिंसिपल्स यूज हो रहे हैं। तो प्रिंसिपल्स छोटे हैं बट उनको कई बार इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है कि आपको कॉम्प्लेक्स लगता है, but if are alert enough you will not have problem. अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे कि ए बी की लेंथ आपको निकालनी है। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि ए बी की लेंथ निकालो और आपकी आर सी की वैल्यू 6 दी है और सी एल की वैल्यू आपको 4 दी हुई है। R C is 6, C L is 4, आपको ए बी की लेंथ निकालनी है। तो देखिए क्वेश्चन कैसे करोगे आप, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है पर बहुत आसान है, अगर आप सही से अंडरस्टैंड करोगे तो आप कभी गलत नहीं हो सकते हो। पहली बात तो देखिए यहाँ पर क्या है कि सर्कल एक सिमेट्रिक फिगर है, circle is a symmetric figure, ये आपको पता ही होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। ये अगर 6 और 4 है यानी 10 हो गया रेडियस मेरा, रेडियस मेरा 10 हो गया। अब जरा आप मुझे बताओ कि ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट की क्या खास बात है। ये पॉइंट मिड पॉइंट है, अगर ये मिड पॉइंट है हाइपोटेनस का, ये पॉइंट अगर आपका मिड पॉइंट हाइपोटेनस का है और उन्होंने उतना ही रेडियस ये इधर भी चले गए हैं और ये जाके सर्कल पे यहाँ कहीं मिला है, सर्कल पे आपका यहाँ कहीं मिल रहा है, तो आप कहोगे कि भाई अगर मैं बहुत इत्मीनान से ध्यान से देखना, अगर मैं इसको एज्यूम कर रहा हूँ सर्कल और आपको पता है कि अगर ऐसा है, अगर ऐसा है कि ये इक्वल रेडियस मैंने लिया है, तो आप कहोगे कि ये तो वो सिनेरियो बन गया कि एक पॉइंट है और यहाँ पर ऐसे दो लिया और आपने एक इक्वल यहाँ से ले लिया, तो जब इसको आप ज्वाइन करते हो तो ये वाला एंगल 90 डिग्री बनता है। तो आप कहोगे अगर मैं इसको ऐसे ले लूँ और मुझे यहाँ पर 90 डिग्री मिलना चाहिए, फिर ये this should be 90 degree angle. Clear है कि नहीं कि मैं ए को डी से ज्वाइन करूँ और डी को अगर मैं सी से ज्वाइन करता हूँ तो मुझे 90 डिग्री का एंगल मिलेगा। ये कितने लोगों को क्लियर हो रहा है? होना चाहिए, because that's a super simple thing. आपको यहाँ पर कोई भी कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए, राइट? क्लियर और नॉट? अच्छा, अब एक बात मैं आपसे और पूछता हूँ कि ये जिस भी पॉइंट पे यहाँ मिलेगा, क्योंकि ये पॉइंट आपके सर्कल के सेंटर मतलब इधर भी है, तो सर्कल के अगर इधर भी ये पॉइंट है तो आपको इंटरेस्टिंगली ये चीज़ अंडरस्टैंड करना चाहिए। आप तो ये भी सोच रहे होगे कि भाई ये पॉइंट अगर यहाँ है तो ये जो 90 डिग्री आपने बनाया तो क्या ये सी पॉइंट से मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और इसको बहुत अच्छे से आप समझो कि क्या ये पॉइंट सी से मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये मैं आपको समझाता हूँ और आप अच्छे से समझो। एक्चुअली में ये इससे भी आके यहाँ मिलेगा। ये जो 90 डिग्री होगा, ए और डी जो पॉइंट होंगे ना वो सेम लाइन में होंगे, ठीक है, ये सेम लाइन में होंगे और इसका रीज़न बता रहा हूँ। देखो यहाँ पर जब इसको आप, ऐसा नहीं है कि ये सर्कल के हर, आप इसको यहाँ ले लोगे तो ये सर्कल से मिलेगा, देखो वो लेंथ डिफरेंट हो जाएगी।
ये जो आपकी वैल्यू है, लेट से मैं इसको बोल रहा हूँ कि ये आर के बजाय ये मेरा ए है, ये ए है और ये ए है, ये ए होगा। अगर आप इसको थोड़ा लेफ्ट लोगे, थोड़ा सा लेफ्ट लोगे या थोड़ा सा राइट लोगे इस पॉइंट को, तो ए की जो लेंथ होगी ना वो बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी। बट अगर मुझे एक पॉइंट ऐसा चूज करना है, आपको पता है कि ये लेंथ ए है, तो इस पॉइंट के अबाउट सर्कल में सिमेट्री होती है, सिमेट्रिक है। अगर पॉइंट मुझे लेना है तो ये पॉइंट मेरा इधर ही होगा फिर, बिल्कुल एग्जैक्टली यहाँ पर। तो ये लेवल में होंगे, ए और डी ऐसे होगा और ये परपेंडिकुलर है, तो ये आपको जाके एक रेक्टेंगुलर फॉर्म कुछ इस तरह का देगा। जैसे ही आपको मिल गया तो आपको पता लगा सिमेट्री से कि ये वैल्यू सिक्स हो गई और ये वैल्यू फोर हो गई। आपको अब क्या चाहिए मैं आपको बता रहा हूँ। आपको निकालना क्या था कि भाई मेरे को ए बी की लेंथ निकालनी है। ए बी की लेंथ कैसे आएगी? ए बी की लेंथ निकालने के लिए अब आपको ये कहना पड़ेगा कि भाई मेरे को इस पॉइंट को ज्वाइन करना पड़ेगा। तो ये रेडियस है और रेडियस मैंने देख लिया सिक्स और फोर मिला के टेन है, ये सेंटर पॉइंट है। आपका क्वेश्चन में अगर नहीं दिया हुआ है तो ये मेंशन करेंगे कि आर जो है यहाँ पर सेंटर है, आर सेंटर है, आर सेंटर हो गया तो ये सिक्स है और ये वैल्यू आपकी टेन हो गई, तो ए बी की वैल्यू कितनी हो गई एट। ए बी अगर एट हो गया तो ऑप्शन कितना हो गया सी। तो इंटरेस्टिंग सा केस था। कई बार आपको लगता है कि ये पॉइंट एग्जैक्टली लेवल में क्यों है, वो आप खुद समझो, समझ में आ जाएगा कि ये वहीं पर क्यों होगा, and then you can not go wrong. ठीक है, देखिए क्वेश्चन करा कि इस फिगर में आपको ए टी की लेंथ निकालनी है। ए टी क्या है देखो, ये आपको पहले तो एक आर्क दिया है, है ना, क्वार्टर सर्कल दिया हुआ है, फिर उसके एक साइड में आपको एक सेमी सर्कल दिखेगा जिसको कंप्लीट करके दिखाया गया है। उसके बाद एक और सर्कल ड्रॉ किया गया है जो इसके इसको टच कर रहा है और इसको टच कर रहा है और इस सेमी सर्कल को भी टच कर रहा है। तो आपको बताना है टी अगर पॉइंट ऑफ टेंजेंसी है तो आप ए टी की लेंथ बता दो। ठीक है, अब देखो ये कैसे आप सवाल को प्रोसीड करोगे, मैं आपको बताता हूँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा केस है। आपको पहले चीज़ तो ये कि भाई थ्री you जो है ना इसको बाद में हम लाएंगे, अभी इसको हम काट के आर बोल रहे हैं, पहली बात ये समझना है आपको। मैं इसके रेडियस को आर बोल रहा हूँ तो आपको पता है जो क्वार्टर सर्कल है उसका रेडियस कितना हो जाएगा टू आर. ये रेडियस अगर आर है तो उसका रेडियस टू आर हो गया। अभी उसके बारे में कुछ नहीं सोचते हैं आप, बस अब एक बात ये बताओ कि आपको ये पता है कि ये जो लेंथ होगी ये है length of direct common tangent between two circle with radius R and R, small R and capital R. तो आपको होगी ये वैल्यू है twice of root R R, common tangent की लेंथ, इसमें कोई शंका नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल है। फिर आप कहोगे कि देखो एक काम करते हैं, अगर मैं इसको इससे ज्वाइन कर दूं, ये पॉइंट ऑफ टेंजेंट है तो ये 90 डिग्री बनेगा ही बनेगा। फिर मैं कहूँगा इस ए पॉइंट को अगर मैं इससे ज्वाइन कर दूं तो आप कहोगे कर दो, इसमें भी कोई शंका नहीं है हमें। और इसको अगर मैं एक्सटेंड करूँगा ऐसे राइट। तो ये कुछ इस तरह से बनेगा क्योंकि यहाँ भी ये 90 डिग्री है। तो अब आप क्या कहोगे कि देखो मैं अब जो करने जा रहा हूँ, देखो आप कहोगे ये आर है तो आप कहोगे इसकी लेंथ आप लिख सकते हो। इस पॉइंट को मैं बोल देता हूँ ए ओ। तो ओ ए की जो लेंथ है या ओ ए स्क्वायर बेसिकली मैं अभी बोल रहा हूँ इसको, तो आप कहोगे ओ ए स्क्वायर की लेंथ क्या बनेगी, four R R square of this plus R square, ये ओ ए स्क्वायर हुआ आपका। फिर आप कहोगे कि देखो ओ ए की लेंथ अगर मैं बोलूँ केवल तो ये हो गया root of four R R plus R square, मैं कहूँगा ओके। फिर इस पॉइंट को मैं बोल देता हूँ एम। ओ एम की जो लेंथ है वो आपको ऑलरेडी पता है कि ये क्वार्टर सर्कल का रेडियस है जो कि टू आर के बराबर होगा, क्योंकि इसका रेडियस मैंने आर माना है तो ये टू आर होगा। Is equal to two R is equal to क्या हो गया आपका root of four R R plus R square और प्लस इसमें इसका रेडियस जुड़ गया या आर जुड़ गया, और तो कुछ हुआ नहीं, यही हुआ। इसको इक्वेट करके आप कहोगे टू आर माइनस आर जो होगा इसका whole square is equal to root of four R R plus R square का होल स्क्वायर। अब ये आपका हो जाएगा four R square plus R square minus four R R is equal to यहाँ से क्या मिलेगा four R R plus R square, R square cancel होगा और यहाँ से आपको मिलेगा four R square is equal to eight R R, एक आर कैंसिल हुआ, आपको यहाँ से आर मिल गया टू आर के बराबर। अब देखो इतना कुछ करने के बाद एक इंटरेस्टिंग रिलेशनशिप मिली कि जो आपका ये वाला सर्कल है, मतलब डायग्राम था वो क्या था, एक क्वार्टर सर्कल है, यहाँ पर आपने एक सेमी सर्कल बनाया हुआ है और यहाँ पर आपने एक सर्कल बनाया हुआ है जो इसको टच करते हुए जा रहा है। तो देखो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ क्या मिली कि इसका जो रेडियस है, इसका जो रेडियस है अगर आपने माना है कि ये वन है तो इसका जो रेडियस है वो क्या है, टू है, और जो ये बड़ा वाला क्वार्टर सर्कल है इसका रेडियस क्या है, फोर है। दैट्स द इंटरेस्टिंग चीज़ जो आप आगे से ध्यान रख सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये भी स्टैंडर्ड केसेस हैं। ये सेमी सर्कल है, ये टचिंग सर्कल है, तो अगर ये वन रेडियस रखता है तो ये टू रखता है और ये फोर रखता है, ठीक है। That is what you need to understand. ये रिलेशनशिप जब आ गई, अब आगे भाई बात है कि एटी कैसे कैलकुलेट किया जाए, तो अब पूरा फोकस हमारा होगा इस एटी को निकालने में। तो सारी चीज़ें मैंने हटा दी। एटी निकालने के लिए आप कहोगे कि देखो ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है ज़रा इसको समझने की कोशिश करते हैं कि ये मेरा पॉइंट है एक, इससे मैंने इसे परपेंडिकुलर डाला यहाँ पर, ये पॉइंट है, इसको मैंने टी से ज्वाइन करके इसके सेंटर तक मैंने एक्सटेंड किया, तो आप कहोगे ये लेंथ तो आपकी हो गई आर माइनस आर, दोनों के रेडियस का डिफरेंस ये आर है, ये आर है इनका डिफरेंस, ये लेंथ हो गई आपकी आर प्लस आर, यहाँ कोई शंका अभी तक नहीं है।
तो फिर आप क्या कहोगे कि देखो ये जो साइड ए टी मुझे निकालना है, ए टी निकालना है, आप कहोगे अगर ये एंगल आप निकाल लो, ये एंगल आप निकाल लो, तो ये एंगल निकालने के बाद हम कोसाइन रूल लगा सकते हैं, इसलिए क्योंकि ये लेंथ कितनी है आपकी, ये पूरी लेंथ तो आर है, इवन ये पूरी लेंथ क्या है, आर है, मुझे यही मालूम करना है बस। तो अगर ये मैं थीटा निकाल लूँ कहीं से भी तो कोसाइन रूल लगा सकता हूँ। तो आप कहोगे कि जो ट्राइंगल है मेरा, मैं इसको बोल देता हूँ ओ, इसको बोल देता हूँ पी, इसको क्यू। तो ट्राइंगल ओ पी क्यू को अगर आप ध्यान से देखो अब यहाँ से, तो आप कहोगे अगर मैं कॉस थीटा लिखता हूँ तो कॉस थीटा हो गया R minus R upon R plus R, right. और ये वैल्यू आपको मालूम है कि ये टू आर के बराबर है, तो ये वन अपॉन थ्री बना, कॉस थीटा वन अपॉन थ्री आ गया। अब मैं जा रहा हूँ ट्राइंगल, ये जो पॉइंट है आपका, ये पॉइंट जो है इसको अगर हम लेट से बोलते हैं क्यू, तो ट्राइंगल में जाएंगे क्यू और ए टी में, इस ट्राइंगल क्यू ए टी में देखो मैं क्या करने जा रहा हूँ, मैं कोसाइन रूल लगाऊंगा, तो आप कहोगे कॉस थीटा जो कि आपका वन अपॉन थ्री के बराबर है, ये किसके बराबर हो जाएगा, आपको ये बराबर हो जाएगा R square plus R square, R square plus R square minus A T को अभी एक्स मान लेते हैं, तो minus x square divided by two into R into R. Clear? I am figuring out what is x. तो आप सिंपल से कैलकुलेट करोगे एक्स की वैल्यू यहाँ से, तो आप कहोगे पहले तो ये इधर जाएगा तो बनेगा two R square by three. So x आपका जो एक्स स्क्वायर है इसेंशियली एक्स स्क्वायर, ये हो गया two R square minus two R square by three. So ultimately ये बना four R square by three. X की वैल्यू कितनी आ गई, two R upon root three, two R upon root three. That is what the value of x will be, है ना, two R upon root three आ गया। अब देखो यहाँ पर कि मुझे यू के टर्म में आंसर निकालना है, मुझे यू के टर्म में आंसर निकालना है, तो अभी तो वैल्यू जो आई वो आर के टर्म में आई, यू के टर्म में निकालना है तो देखो आपको पता है आर जो है आपका वो टू आर के बराबर है, और जो आर है वो थ्री यू दिया हुआ है यहाँ पर, तो सिक्स यू हो गया। आर की वैल्यू अगर सिक्स यू रखते हो, एक्स की वैल्यू आ गई two into six u divided by root three, right. तो यहाँ से देखिए एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आपकी आई कि एक रूट थ्री मुझे हटाना है, राइट। तो आप ऐसे कर सकते हो ये ट्वेल्व यू है, ट्वेल्व यू को आप लिख सकते हो four root three root three u upon root three, root three cancel हुआ तो ये बना आपको फोर रूट थ्री यू। तो अच्छा सवाल है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव लग रहा होगा आपको, बट ये ऑब्जर्वेशंस बहुत काम आएंगे। जैसे मैंने आपको एक जो रिजल्ट दिखाया ना रेडियस रिलेशनशिप, को ध्यान रखिए, स्टैंडर्ड फिगर्स हैं, कभी एग्जाम में आएंगे तो आपको कुछ पेन ही नहीं है, एटी निकालना है आप निकाल दोगे, तो जस्ट मेक श्योर कि ये चीज़ आपके दिमाग में रहे, है ना।
देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एबीसी एक राइट एंगल ट्राइंगल है जिसमें साइड आपको दिया है थ्री फोर फाइव और कह रहा है एक सेमी सर्कल है जो बीसी पे ड्रॉ किया गया है, ए बी और ए सी को टच कर रहा है, ए बी और ए सी को टच कर रहा है। एक और कह रहा है स्मॉल सर्कल है जो इंस्क्राइब किया गया है सेमी सर्कल और इस ट्राइंगल के बीच में, जैसा फिगर में दिया हुआ है। कह रहा है कि बताओ आप इस छोटे वाले सर्कल का रेडियस क्या है। तो देखो इसके पहले हम सॉल्व करेंगे, जरा ऑप्शंस को जरा थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। आप मुझे बताओ कि ये जो सेमी सर्कल है इसका अगर मैं रेडियस पूछूं आपसे तो क्या ये रेडियस टू से छोटा होगा या नहीं? यस। कैसे? आपको अगर पूरा साइड बी सी फोर है, बी सी अगर फोर है तो इसका डायमीटर जो होगा टू are वो डेफिनेटली बी सी से छोटा होगा, फोर से छोटा होगा तो आर खुद ही टू से छोटा है। अगर आर टू से छोटा है तो भाई इसका जो रेडियस है, इसका जो रेडियस है वो तो डेफिनेटली टू से काफ़ी कम होने वाला है। मैं देख पा रहा हूँ इसको टू से काफ़ी कम होने वाला है। ऑप्शन देखना, सी बिल्कुल सही नहीं है। और इवन आप देखो इससे अगर मैं इसका कंपैरिजन करूं, इस आर को देखो इतनी लेंथ है और यार काफ़ी छोटा है, तो इवन वन से भी बड़ा नहीं होने वाला है, या तो बी होगा या डी होगा। अब नन ऑफ these अगर नहीं होता तो शायद हम एस्टिमेट लगा पाते, राइट। मे बी ये भी वैल्यू कुछ ऐसे दी होती one plus something, may be हम कहते डी भी नहीं है फिर तो बी लगा देते, मार्क कर देते, सही है। लेकिन यहाँ पर नन ऑफ these है तो हम इस एनालिसिस से काम तो नहीं चला पा रहे हैं, बट एटलीस्ट सोच पा रहे हैं कि हाँ ऐसा भी कुछ सोच सकते हैं। अब जरा देखो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे हम। पहली बात तो आपको मुझे ये बताओ कि ये जो लेंथ है ए बी थ्री, तो क्या ये लेंथ जो इतनी है ये थ्री होगी? Length of common tangent is equal, तो ये अगर थ्री हो गई तो जो बाकी की बची लेंथ है क्या वो टू होगी? आप कहोगे हाँ जी वो भी टू होगी। फिर मैं कहूँगा इसका जो सेंटर है उसको ज़रा यहाँ से ज्वाइन कर दो, मैंने कर दिया ज्वाइन, तो क्या है नाइन्टी डिग्री होगा। यस, पॉइंट ऑफ टेंजेंट और सेंटर को ज्वाइन करने पर नाइन्टी डिग्री बनता है। अब जरा आप मुझे एक बात बताओ कि इस पॉइंट को अगर मैं ओ बोल देता हूँ, इस पॉइंट को मैं बोल देता हूँ एम, तो मैं आपसे बोलूँगा कि ट्राइंगल ओ एम सी और ट्राइंगल आपका ए बी सी, ये दोनों सिमिलर हैं, आपको कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, राइट। सिमिलर क्यों? दोनों राइट एंगल है, एक एंगल कॉमन है। राइट एंगल ट्राइंगल्स में अगर एक एंगल कॉमन हो जाए दोनों ट्राइंगल सिमिलर हो जाते हैं। अब करस्पॉन्डिंग साइड्स का पूरा गेम है, क्वेश्चन में कुछ नहीं बचेगा आपका। आप कहोगे सिंपल सी बात यह है कि जो आपका साइड है, जरा बहुत इत्मीनान से देखना, और उस साइड की बात कर रहा हूँ बी सी, जो साइड बी सी है यहाँ पर वही साइड क्या है, एम सी है। बी सी यहाँ पर फोर है, एम सी यहाँ पर टू है, यानी इस ग्रीन वाले ट्राइंगल में हाफ हो गया है करस्पॉन्डिंग साइड। अगर करस्पॉन्डिंग साइड हाफ है तो सारे करस्पॉन्डिंग साइड हाफ हो जाएंगे। तो आप कहोगे यहाँ पर ये जो ओ एम है दूसरा परपेंडिकुलर साइड, यहाँ पर दूसरा परपेंडिकुलर साइड थ्री था तो ये थ्री बाई टू हो जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप चाहो तो ये भी लिख सकते हो ओ सी, चाहो तो, वरना ये थ्री बाई टू आपने लिख लिया, ये वैल्यू भी आपकी थ्री बाई टू हो गई। इतना समझ में आ गया कि चलो ठीक है, ये वैल्यू मेरी थ्री बाई टू आ चुकी है। अब देखिए जो दूसरा चैलेंज आपके सामने है वो चैलेंज यहाँ पर है कि जो छोटा वाला सर्कल है उसका कैसे कैलकुलेशन करें। तो पहले ज़रा छोटे वाले सर्कल पे वापस आते हैं और ज़रा इस पे फोकस करते हैं।
कि छोटे वाले सर्कल पे ऐसे कुछ कहानी है कि दो टेंजेंट हैं इस तरीके से, clear, there are two tangents like this. आपसे मेरा एक छोटा सा सवाल है जो आपको कहीं ना कहीं सोचना है, समझना है, और वो आप ध्यान से बताओ। ये जो एंगल है पूरा, क्या एंगल आपको मालूम है? अगर मैं इस एंगल को लेट से टू थीटा बोल दूं तो आप कहोगे अगर मैं कॉस टू थीटा लिखूं यहाँ से, पहले से ही पता था वो आपका बेस फोर हाइपोटेनस फाइव था, कोई शंका नहीं थी, इसको हम आसानी से यहाँ पर लिख ही सकते हैं, right. We can easily write this without any problem, okay. तो अब देखिए मैं जो आपसे अभी पूछने जा रहा हूँ जो कहीं ना कहीं ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपको आंसर करना, राइट, वो ये है कि देखो अब दो चीज़ें पता चल गई कि ये जो मेरे को निकालना है अभी वो कैसे निकालना है कि ये तो पता ही है कि ये सेंटर से अगर लाइन ज्वाइन किया तो ये एंगल थीटा होगा, एंगल थीटा होगा, पूरा एंगल टू थीटा है ना, तो ये एंगल तो आपस में थीटा थीटा हो गए, इसमें कोई शंका नहीं है कि ये थीटा थीटा हो गया। अब आप कहोगे कि अगर मैं कॉस थीटा लिखता हूँ यहाँ पर तो कॉस थीटा क्या होगा जरा आप बताओ। आप कहोगे कॉस थीटा होगा, ये 90 डिग्री है तो ये बेस बनेगा और ये अपॉन हाइपोटेनस होगा, ये वाली लेंथ, ये वाली लेंथ है, ठीक है। तो अब मेरा क्वेश्चन ये है कि भाई चलो ठीक है, अगर मैं ऐसा लिख रहा हूँ यहाँ पर, जैसे ये मेरा पॉइंट है, इसको मैंने ऐसे लिया और मैं इसको यहाँ लेके आ गया, यहाँ लेके आ गया, तो इम्पॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि ये जो बेस है, ये जो बेस है, ये बेस तो चलो ठीक है मैं लिख लूँगा क्योंकि ये यहाँ से आएगा शुरुआत से, क्वेश्चन से, तो मैं इसको कहीं ना कहीं कैलकुलेट करूँगा, कुछ आर वार के टर्म में मेरा आ जाएगा। ये जो लेंथ है सेंटर से लेके यहाँ तक की, राइट, सेंटर से लेके यहाँ तक की, ये लेंथ कैसे लिखूँ मैं? कॉस थीटा तो मुझे मालूम है, अगर मैं कॉस टू थीटा जानता हूँ जो कि होता है two cos square theta minus one is equal to four upon five, मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ से कॉस थीटा निकल जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा आपका क्या हो गया, नाइन अपॉन फाइव हो गया, राइट, एक्चुअली नाइन अपॉन टेन हो गया। तो अगर कॉस थीटा लिखोगे आप तो आपको मिल जाएगा three upon root ten, clear. अब इसका फ़ायदा आप कहाँ से उठाओगे, मैं आपको बताता हूँ कैसे फ़ायदा उठाओगे। जैसे आपको मिला थ्री अपॉन रूट टेन है तो आप कहोगे ये जो लेंथ है जो कि रेडियस है, आप कहोगे ये अगर मैं बोल दूँ आर, ठीक है, तो आप कहोगे ये होगा थ्री आर और ये हो जाएगा आपका रूट टेन आर। ये लेंथ मुझे पता चल गई, क्लियर। ये आर हो गया आपका, this is R, this is root ten R, और ये आपका लेंथ कितना हो गया थ्री आर. इतनी चीज़ें मुझे मालूम है। अब एक चीज़ आप और बताओ मुझे कि इस पॉइंट से मैं अगर यही परपेंडिकुलर यहाँ एक्सटेंड करूँ कुछ इस तरीके से, क्लियर, इसको मैंने ऐसे आगे एक्सटेंड कर दिया, ओके, इस पॉइंट से लेके यहाँ तक का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये लेंथ क्या है आपकी, ये लेंथ आपकी क्या है? तो आप कहोगे देखो अभी ये लेंथ तो मैंने अभी यहाँ पर लिख ली कि this length is how much, this length is root ten R, root ten R जो कि आपने बताया और मैंने लिख भी दिया, ठीक है। कॉस थीटा को अब मैं जो मैंने कॉस थीटा लिया उसके हिसाब से मेरा रूट टेन आर आ गया, लेकिन अब देखो इंपॉर्टेंट क्या है कि ये लेंथ क्या है ये मुझे जानना है, व्हाट इज दिस लेंथ। तो आप कहोगे पूरी लेंथ टू है और टू लेंथ में से आपने ये थ्री आर लेंथ हटाया तो ये लेंथ मिली मुझे टू माइनस थ्री आर, ठीक, तो इतनी लेंथ जो मेरी है, इतनी लेंथ जो मेरी है, ये है मेरी टू माइनस थ्री आर। इसमें कोई शंका नहीं होनी चाहिए आपको कि ये लेंथ आपकी टू माइनस थ्री आर क्यों है, ठीक है। अच्छा, आप देखिए जो two minus three R length है वो क्या है, क्या ये आपकी डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की लेंथ है या नहीं है? बिटवीन, जैसे एक सर्कल आपका ये है और एक सर्कल आपका ये है, अल्टीमेटली है तो ये सर्कल सी, भाई इसको आप आगे बढ़ाओगे तो एक सर्कल ही तो बनेगा पूरा। तो अब ये length of direct common tangent भी है, तो टू माइनस थ्री आर आपका किसके बराबर होगा, आपको होगा twice of root radius of one circle into radius of other circle, जो कि आपका थ्री बाई टू, ठीक है। इस इक्वेशन से आपको आर की वैल्यू मिल जाएगी। आप कहोगे टू माइनस थ्री आर जो मेरा है इसका जो होल स्क्वायर होगा वो आपका बना देगा यहाँ पर four R into three by two. अब स्क्वायर कर लो आप तो आपको मिलेगा four plus nine R square minus twelve R is equal to, ये हो गया आपका ट्वेल्व आर बाई टू जो कि हो गया आपका सिक्स आर। अब मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर ये मिल रहा है nine R R square minus eighteen R plus four equal to zero. ये वैल्यू आपके सामने आ गई, nine R square minus eighteen R plus four equal to zero. अब मेरे को यहाँ से क्या करना है, मेरे को यहाँ से आर की वैल्यू निकालनी है। सो आर की वैल्यू देखो यहाँ पर क्या हो गई, eighteen plus minus root B square three twenty four minus four A C, तो four into nine into four that is one forty four divided by eighteen हो गया ये। तो ये वैल्यू अगर आप सिंप्लीफाई करोगे तो ये मिल रही है वन प्लस माइनस, आप यहाँ से एटीन बाहर निकाल सकते हो, आप ध्यान से देखना, एटीन अगर बाहर निकाला तो ये जो वैल्यू है आपकी वो बचेगी एटीन माइनस, ओके, और ये देखना आप कितना बचेगा, eighteen into eight, so minus eight हो गया आपका। तो ये वैल्यू अल्टीमेटली जो मेरी बच रही है, अगर मैं यहाँ ध्यान से देखूँ तो one plus minus, sorry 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 sorry, यहाँ से देखिए अब क्या करना है, आर ही तो निकालना है। तो ये वैल्यू आपकी कितनी हो गई, एटीन प्लस माइनस, ये डिफरेंस आप निकालो ज़रा, डिफरेंस कितना आ रहा है वन एटी, क्लियर। सो वन एटी जो डिफरेंस है, वन एटी जो डिफरेंस है वो थर्टी सिक्स इंटू फाइव है, सिक्स बाहर आ जाएगा, सिक्स रूट फाइव बच जाएगा अपॉन एटीन। सिंप्लीफाई करो तो क्या मिलेगा, one plus minus root five by three, right. अब आप खुद देखोगे क्या लोगे, प्लस लोगे या माइनस लोगे, दैट्स वेरी सिंपल। प्लस तो नहीं लेना है, प्लस लेंगे तो वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाएगी, आपको समझ में आ ही रहा होगा। तो it's better we take minus, right. तो it's better we take minus here. तो यहाँ पर वैल्यू आपकी आ जाएगी one minus root five by three, one minus root five by three यहाँ पर आ जाएगा, जो कि आंसर होगा आपका बी, क्लियर, वन माइनस रूट फाइव बाई थ्री। अब देखिए आपका एक होमवर्क है, होमवर्क ये है कि अगर इसी क्वेश्चन में आपको लेट से आप सोच रहे होंगे ना कि भाई प्लस के साथ ये जो प्लस वैल्यू आई ये तो हमने रिजेक्ट किया, मैंने समझाया भी क्यों किया। लेकिन इसी में देखिए एक चीज़ ऐसी भी बनाई जा सकती थी कि यहाँ पर भी आपका एक सर्कल हो सकता था, ठीक है। सेम क्वेश्चन में सेम सिचुएशन है, कुछ ऐसा कि एक सर्कल यहाँ पर है, इसका रेडियस क्या है, उसको ट्राई करना आप, ठीक है, कि what will be the radius of this circle. एक तो मैंने आपको निकाल के दिखाया, मुझे इसका भी मान लिया जानना है कि इसका क्या होगा radius. Try to figure that out, देखिए कि क्या आएगा, कुछ इंटरेस्टिंग होगा आपके लिए, ठीक है, ट्राई करिए। तो अभी का जो सवाल था उसका आंसर मैंने बताया कि क्या है, बी ऑप्शन पूरा सॉल्व करके देखा, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था और ऐसे सवाल के लिए आप बिल्कुल तैयार रहो, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक फिगर है, इसमें सेमी सर्कल है जिसका सेंटर आपको ओ दिया हुआ है और जो डायमीटर ए बी है वो डायमीटर ए बी क्या कर रहा है, इंस्क्राइब कर रहा है दो फुल सर्कल जैसा यहाँ दिखाया गया है, और ये दोनों सर्कल टच कर रहे हैं सेमी सर्कल को, डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे बताना है रेशियो क्या है रेडियस का दोनों सर्कल के। जरा देखते हैं क्या सीन है यहाँ पर। देखो ये सेंटर है, यहाँ इसका सेंटर होगा, पॉइंट ऑफ टेंजेंट से अगर आप ड्रॉ करोगे तो दोनों ऐसे बनेंगे, कोई कन्फ्यूज़न नहीं है। यहाँ पर मुझे पता है कि ऐसे मैं ड्रॉप कर सकता हूँ, इस लाइन को अगर मैं एक्सटेंड करूँगा, क्लियर, तो ऐसे कुछ बनेगा। अब आपसे एक छोटा सवाल है, छोटा सवाल ये कि ये लेंथ क्या होगी। आप कहोगे अगर ये ए है और ये बी है, अगर ये ए है और ये बी है तो आप क्लियरली कहोगे कि ये वैल्यू तो टू रूट ए बी के बराबर होती है, जानता हूँ मैं, length of direct common tangent, ठीक है, between two circles, two root A B हो गया। और भी देखिए कुछ इंटरेस्टिंग बातें हैं कि यहाँ पर जिस तरह से सिमेट्रिक फिगर है, ये डेफिनेटली क्या है, ये सेंटर है, दिया भी है कि ये सेंटर है आपका। तो यहाँ से अगर मैं ऐसे एक लाइन खींचूंगा कुछ इस तरीके का, कुछ इस तरीके का, तो एक लाइन बनेगा कुछ ऐसा, right, this will be a direct line like this, okay. अब आपसे एक छोटा सा जो मेरा प्रश्न है, वो प्रश्न क्या है कि मैं इसको अब कैसे रिलेट करके आगे बढ़ूँ, ठीक है, that is what is very important in this question. मेरा कहने का मतलब सिंपल सा ये है कि भाई देखो ऐसा है कि अभी तक जो मैंने आपके सामने प्लॉट किया हुआ है या बनाया हुआ है, इसको आप बहुत इत्मीनान से अंडरस्टैंड करो तो आप कहोगे देखो इस केस में एक चीज़ तो ये आइडेंटिफाई करो कि ये लेंथ टू बी है। कैसे? आप कहोगे ये अगर बी है और मैं ऊपर तक चला जाऊँ तो मुझे इस सेमी सर्कल का रेडियस मिल जाएगा, बी और बी मिला के टू बी, तो ये आपका टू बी हो गया, क्लियर। ये लेंथ मैंने डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट से यूज़ करके टू रूट ए बी निकाल ली। अब मैं बोलूँगा कि बताओ ये लेंथ क्या है, इसको मैं ओ वन बोल दूँ तो आप कहोगे ओ ओ वन जो लेंथ है और इस पॉइंट को मैं पी बोल देता हूँ, तो आप कहोगे सिंपली हो जाएगा ओ पी माइनस ए, ये रेडियस हटा देंगे। ओ पी की लेंथ कितनी है आप कहोगे ये तो रेडियस हो गई, radius of semi circle which is two B, तो ये बन गई आपकी टू बी माइनस ए। अब एक राइट एंगल ट्राइंगल है, आप ध्यान से देखना, इसमें ओ ओ वन स्क्वायर जो आपका होगा वो आपका ओ वन, ये पॉइंट क्यू ले लो, Q square plus O Q square.
सिंपल हो गया। ये वैल्यू आपकी टू बी माइनस ए का होल स्क्वायर है, ये वैल्यू आपकी क्या है O one Q A square plus two root A B का होल स्क्वायर बन जाएगा फोर ए बी। सिंप्लीफाई करेंगे तो बनेगा four B square plus A square minus four A B is equal to A square plus four A B. A square cancel हो जाएगा तो आपको मिल रहा है four B square is equal to eight A B. यहाँ से बी और बी भी कैंसिल हो गया तो बी बराबर आ गया टू ए। तो रेशियो, रेशियो क्या आ गया, रेशियो क्या आ गया, रेशियो आपका निकल गया कि ये रेशियो टू रेशियो वन है। What is the ratio, two ratio one. Clear. तो काफ़ी इंटरेस्टिंग सा केस है, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग केस, और ऐसा कुछ नया नहीं है एक्चुअली, आप ये देख भी चुके थे। अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो मैं दिखाता हूँ ये डायग्राम कहाँ आपने देखा था। यही चीज़ विजुलाइज करनी है आपको। आप अभी क्या करो, सिर्फ इतना डायग्राम देखो, आपको ध्यान होगा कि एक क्वार्टर सर्कल में हमने ये चीज़ देखी हुई है, राइट। एक क्वार्टर सर्कल में we have seen this thing, okay. ये देखो, ये चीज़ आपने क्वार्टर सर्कल में देखी हुई है, ओके। वहाँ हमने इसको अलग तरीके से किया था, पर अगर आपको ध्यान हो तो हमने बताया था कि यहाँ पर जो इसका रेडियस है अगर वो फोर होगा तो इसका रेडियस टू होगा और इसका रेडियस क्या होगा, वन होगा। सेम चीज़ यहाँ भी है, ओके, बट यहाँ अलग तरीके से बनाई गई है ताकि आप कंफ्यूज हो जाओ, और मैंने इसलिए अलग तरीके से सॉल्व करके आपको दिखाया भी। एक चीज़ को करने के तरीके बहुत हैं, just you need to know कि how to proceed, that's it. अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपको बताना है एबीसी ट्राइंगल का एरिया इस गिवन फिगर में। एबीसी ट्राइंगल का एरिया निकालना है, गिवन फिगर आपको फिगर भी दिया हुआ है, कैसे निकालेंगे? तो पहली बात तो देखिए आपको क्या करना है कि आपको कैलकुलेट क्या करना है, आपको सिंपल सा कैलकुलेट करना है कि साइड्स क्या हैं। अगर साइड्स मालूम है तो सब कुछ पता चल जाता है, बट साइड्स तो यहाँ ऐसे दिया नहीं हुआ है। तो देखिए आपको करना क्या है, पहले तो एक बात ये मुझे बताओ कि कुछ तो निकालने की कोशिश करेंगे। आप कहोगे ये लेंथ बारह होगी, ये ट्वेल्व है तो भाई ये भी ट्वेल्व होगा रेडियस। फिर आप कहोगे ये अगर लेंथ आपकी यहाँ थ्री दी हुई है, राइट, ये लेंथ आपको थ्री दी हुई है, तो आप कहोगे ये लेंथ निकाल सकते हैं क्या? यस, ये लेंथ आपके सिक्स हो जाएगी। कैसे? क्योंकि ये डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की लेंथ है, ये बनेगी two root twelve into twelve, twelve into three. तो अगर आप ये सॉल्व करोगे तो आपको टू इंटू सिक्स ट्वेल्व मिलेगा, तो यानी ये लेंथ भी मुझे ट्वेल्व मिल गई। क्लियर? तो क्या क्या मैंने अभी तक कैलकुलेट किया, देखो ये ट्वेल्व मिल गया, ये भी ट्वेल्व मिल गया। फिर आप कहोगे लेकिन इससे काम तो नहीं बनेगा ना, अभी तो हमें और कुछ निकालना पड़ेगा, खाली ये निकालने से थोड़ा ना काम चलेगा। आप कहोगे ये भी वैल्यू चलो ठीक है मुझे ट्वेल्व मालूम है, बट व्हाट आफ्टर दैट? तो मैं कहूँगा देखो कैसे कैसे चीज़ें निकलेंगी आगे, वो भी देखते हैं। मैं कहूँगा ये लेंथ क्या है आपकी ट्वेल्व हो गई, थ्री और ट्वेल्व का डिफरेंस ये नाइन हो गया, बिल्कुल हो गया। तो आप कहोगे नौ बारह और ये लेंथ आपकी पंद्रह बनेगी, मैं कहूँगा बिल्कुल बनेगी, चलो ये लेंथ भी पंद्रह बन गई, फिफ्टीन बन गई। देन व्हाट, अभी भी क्या हमारा आंसर आ चुका है? नहीं।
अभी हमने कुछ भी कैलकुलेट नहीं किया ऐसा कुछ कमाल का कि हमारा आंसर आ जाए, लेकिन अगर आप ध्यान दो तो काफ़ी कुछ निकलता हुआ दिख रहा है। कम से कम एक साइड निकलती हुई तो मुझे दिख रही है। कैसे, देखो ध्यान से, आप कहोगे कि यहाँ पर जो ये एंगल होगा वही ये एंगल होगा, क्लियर। तो अगर यहाँ नाइन और ट्वेल्व है तो यहाँ थ्री और फोर होगा। That's very simple, that's very simple, clear. क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं, बेस से जो एंगल इनका बनेगा वो बराबर बनेगा। जो लाइन मैं यहाँ से खींचूंगा वो लाइन आपकी सेंटर तक जाएगी, that is hundred percent certain, वहाँ पर कोई शंका नहीं है, क्लियर। तो आप सिंपल से कहोगे कि भाई ये वैल्यू मेरी फोर है, तो जैसे ये फोर आ गई देन क्या क्या चीज़ें मुझे मिल चुकी हैं, देखो ध्यान से, ट्वेल्व, ट्वेल्व और फोर, ये वैल्यू मुझे मिल चुकी है ट्वेंटी एट, ये वैल्यू मुझे मिल चुकी है ट्वेंटी एट, क्लियर। अब ये ट्वेंटी एट तो मिल गई है, लेकिन अब आप कहोगे इसके आगे कैसे करोगे, तो मैं कहूँगा देखो ध्यान से, यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी वैल्यू हो गई आपकी, ये सिक्सटीन हुई या नहीं हुई, ये लेंथ सी से लेके इस पॉइंट की, तो आप कहोगे सी से लेके इस पॉइंट की लेंथ भी एटीन होगी, मैं कहूँगा बिल्कुल होगी। ये सॉरी ये सिक्सटीन है तो ये भी इतना सिक्सटीन होगा। अब देखिए क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्वेश्चन इंटरेस्टिंग होते जा रहा है। अब आप कहोगे मुझे बस ये लेंथ और ये लेंथ चाहिए, ठीक है, तो यहाँ से आप दो चीज़ें कर सकते हो, इसको आप एक्स और एक्स मान लो और फिर आप सॉल्व कर लो कि भाई ये वैल्यू मेरी है twenty eight square plus twelve plus x का square must be equal to sixteen plus x का होल स्क्वायर, क्लियर। इसको सॉल्व करने का फ़ायदा क्या है, आपको वैल्यू निकल आएगी यहाँ से, तो आप कहोगे twenty eight square will be this square minus this square, तो आप कहोगे ये बनेगा a plus b, a plus b into a minus b, a minus b करोगे तो फोर बनेगा, तो ये वैल्यू आपकी कितनी हो गई twenty eight plus two x, यहाँ ये फोर से आप इसको डिवाइड कर दो तो ये बन जाएगा fourteen square, which is equal to one ninety six. तो one ninety six minus twenty eight is equal to two x बना रहा है। ओके, सिंपल से देखिए पूरी इक्वेशन क्या है, it's not difficult, just you need to learn to solve it in a correct way. तो टू एक्स की वैल्यू अगर आप यहाँ से निकालते हो तो ये आपका हो गया वन हंड्रेड सिक्सटी एट, एक्स की वैल्यू अगर आपने निकाली तो एटी फोर आ गया। अब एटी फोर अगर आया एक्स का वैल्यू तो आपने कहा ये एटी फोर हो गया, ये एटी फोर हो गया। अब एरिया निकालना है ना, तो ये हो गया half into base into height, ये एक साइड आपका ट्वेंटी एट हो गया, एक साइड आपका नाइन्टी सिक्स हो गया, नाइन्टी सिक्स हो गया। तो ये आपकी वैल्यू अगर आपने सिंप्लीफाई करी तो ये बनाया आपका फोर्टीन, राइट। तो ये आपका हो गया सिंपल सा कि fourteen into nineteen one two six zero plus eighty four, that is one three four four, which is option D. पर अगर मुझे ये सवाल करना होता तो देखिए मैं ऐसे नहीं करता, मैंने कुछ और लगाया होता। मैं आपको बताता हूँ क्या लगाया होता। जैसे मुझे यहाँ ट्वेंटी एट दिखा, I could have simply thought about this value is four into seven, फोर इंटू सेवन के बाद मैं इसको कोशिश करता कि क्या मैं इसको सेवन ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव बना सकता हूँ। तो seven twenty four twenty five बनाने के लिए मेरे दिमाग में क्या था कि भाई सबको पहले यहाँ फोर का फैक्टर है तो फोर से डिवाइड कर दो। तो आप कहते हैं ये ट्वेंटी एट आपका सेवन हो जाएगा, फोर से डिवाइड करते तो ये थ्री बन जाता, इसको हटा देता, इसको हटा देता और इसको फोर से डिवाइड करता तो ये फोर बनता। अब देखो मेरे पास यहाँ सेवन है, फिर मुझे कहते हैं कि एक साइड मुझे क्या चाहिए ट्वेंटी फोर, तो मैं कहता यहाँ ट्वेंटी वन जोड़ दो। फिर मैं एक साइड कहता कि यहाँ पर देखो क्या है कि दिस वैल्यू इज़ फोर और मुझे कितना चाहिए ट्वेंटी फाइव चाहिए, सेवन ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव, तो मैं कहता यहाँ भी ट्वेंटी वन आएगा। और ये देखो दोनों बराबर आ रहे हैं कि नहीं, आने चाहिए, ये दोनों बराबर आने चाहिए, ये दोनों बराबर आने चाहिए। इसका मतलब क्या होगा कि जो वैल्यू मैं फिट कर रहा था इसी ट्रिपलेट का मल्टीपल है, इसी ट्रिपलेट का अगर मल्टीपल है फोर टाइम्स है तो आपको इसका एरिया निकाल लो तो बनेगा half into twenty four into seven, right. तो ये आपका बनता है twelve times seven eighty four. लेकिन आपने कहा कि जो आपके पास एक्चुअल ट्राइंगल है उसमें सब चीज़ फोर टाइम्स है, तो एरिया सिक्सटीन टाइम्स होगा। तो one two eight zero plus sixty four would have given you one three four four. कैसे भी कर लो आंसर वही आएगा, बट यहाँ पर क्वाड्रेटिक से बच सकते थे आप अगर आप थोड़ा दिमाग लगाते कि ट्वेंटी एट को आप फोर इंटू सेवन देख पाते, तो seven twenty four twenty five click करता और आपका आंसर आसानी से आ जाता, जैसे मैंने किया है। तो उम्मीद करता हूँ आप भी कोशिश करोगे, you will not find difficulty here. अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक फिगर दिया हुआ है आपको और आपको दिया हुआ है A M A N B C touch कर रहा है सर्कल को, और आपसे कह रहा है कि ए बी की जो वैल्यू है, ए बी की वैल्यू आपकी एट के बराबर है, बी सी की जो वैल्यू है वो सेवन के बराबर है, सी ए की जो वैल्यू है वो नाइन के बराबर है। तो बताना है कि सर्कल का रेडियस कितना है। तो देखिए सर्कल का रेडियस कैसे निकलेगा, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा केस है। ट्रायंगल में जो एक्स सर्कल होता है उससे रिलेटेड होता है कहीं ना कहीं। It's not difficult, just understand. ये पॉइंट ले लो और इसको आप ऐसे ज्वाइन कर दो, मैं बताता हूँ कि ये कैसे आसानी से हो सकता है। क्लियर? तो अगर आपको कुछ भी थोड़ा सा ध्यान हो कि जो आपका डेल्टा होता है, अगर आपको ये ध्यान हो कि डेल्टा जो होता है ट्रायंगल का एरिया, तो आपको ये पता होगा कि आर इंटू एस जो होता है, आर इंटू एस वो डेल्टा होता है अगर हम इन सर्कल की बात कर रहे हैं। एक्स सर्कल के केस की जब हम बात करते हैं तो एक्स सर्कल में आपको ये भी ध्यान होना चाहिए कि जो आपका वैल्यू होता है वो कैसे हो जाता है। देखो अगर इस पॉइंट को मैंने ए माना है, ए माना है तो ये साइड मेरी करस्पॉन्ड करेगी ए को, देखो ध्यान से, ये साइड आपकी ए हो जाएगी, A is equal to this, ये B is equal to this, ये C is equal to this हो जाता है। तो अगर मैं एक्स सर्कल की बात करता हूँ तो ए के अपोजिट वाला जो एक सर्कल है या साइड ए वाले को जो टच करता हुआ एक सर्कल बनता है R A, clear, X circle, इसका जो वैल्यू होता है वो होता है delta upon S minus A, where S is the semi perimeter. यही करना है और कुछ नहीं करना है।
तो पहले तो आप इस ट्राइंगल का एरिया निकालो। डेल्टा का मतलब होता है area of this triangle seven eight nine. तो सेवन एट नाइन का एरिया अगर मैं निकालूंगा तो ये बनेगा आपका सेमी पेरीमीटर कितना बनेगा आपका ट्वेल्व। ओके, सिक्सटीन एट ट्वेंटी फोर बाई ये ट्वेल्व आ गया, सेमी पेरीमीटर हो गया। तो आप कहोगे कि जो ये रेडियस होगा जो मुझे कैलकुलेट करना है, it will be area divided by twelve minus A is seven. So ultimately area को मुझे फाइव से डिवाइड करना है, मेरा आंसर आ जाएगा। अब मेरा टास्क क्या है, मुझे एरिया निकालना है। एरिया कैसे निकलेगा, वही root S S minus A, तो आपका ट्वेल्व हो गया इंटू ट्वेल्व माइनस नाइन करो, थ्री आएगा। ट्वेल्व माइनस नाइन अगर थ्री है तो एक एक करके बढ़ा लो, एट होगा तो फोर होगा, ये होगा तो फाइव होगा। तो ये थर्टी सिक्स बना रहा है आपका, और यहाँ से टू आ जाएगा बाहर, तो सिक्स टू ट्वेल्व बाहर आ जाएगा, ट्वेल्व रूट फाइव बच जाएगा, और इसको फाइव से डिवाइड करना है तो ट्वेल्व बाई रूट फाइव मेरा आंसर हो गया, B option, twelve by root five. तो सिंपल है, कुछ भी नहीं करना है कि आ, ए के अपोजिट है delta upon S minus A होता है, ये ट्राइंगल में आपको पढ़ाया गया होगा, उसी का डायरेक्ट इस्तेमाल करके ये आंसर आ जाएगा। तो ये सर्कल बना जरूर हुआ है, कोई ज़्यादा रोल नहीं सर्कल का, ट्राइंगल का कॉन्सेप्ट है एक सर्कल का। अब देखिए क्वेश्चन ध्यान से देखते हैं, कह रहा है ए बी की वैल्यू आपकी थर्टीन है, ए बी मुझे पता है कि ये थर्टीन है, ए सी मुझे पता है कि ये फोर्टीन है, बी सी मुझे पता है कि ये फिफ्टीन है, ए डी और ए ई का रेशियो कुछ दिया हुआ है, डी बताना है आपको क्या है। देखो अब मैं इस क्वेश्चन का बताता हूँ आइडिया कैसे है, कैसे आप लगाओगे। ये आपका ए डी अगर थ्री एक्स है तो ये आपका टू एक्स है। सवाल ये है कि भाई डी निकालना है, डी कैसे निकलेगा। आप कहोगे देखो पहले कोसाइन रूल से कॉस थीटा निकाल सकते हैं, क्योंकि बड़े वाले ट्राइंगल में कॉस थीटा निकालना बहुत छोटा काम है। कोसाइन रूल लगाओगे ना निकल जाएगा, नो कन्फ्यूजन, ठीक है, तीनों साइड्स पता है निकाल लेंगे। उसके बाद जब कॉस थीटा निकल जाएगा फिर आपको किसी भी तरह से अगर आप डी के लेंथ भी एक्स के टर्म में निकाल ले जाओ तो कोसाइन रूल छोटे वाले ट्रायंगल में लगा देना, और छोटे वाले ट्रायंगल में अगर आपने कोसाइन रूल लगा दिया तो क्वेश्चन में कुछ बचा ही नहीं, निकल जाएगा एक्स के वैल्यू, एक्स के वैल्यू निकल गया तो डी निकल जाएगा। तो ये पॉइंट देखो क्या है, ये पॉइंट आपका है पी और ये पॉइंट मैंने बोल दिया कि आपका है क्यू। अब आपसे जो भी मैं पूछूंगा वो बहुत इंटरेस्टिंग है। मैंने बोला कि लेट से आपने कहा कि ए पी की वैल्यू आपकी पी के बराबर है, ए क्यू बी आपका क्या होगा, पी के बी बराबर हो जाएगा। क्लियर। अब बड़े वाले ट्राइंगल का सेमी पेरीमीटर क्या बनेगा जरा आप बताओ मुझे, मैं आपको समझाता हूँ क्या कहना चाह रहा हूँ कि इसकी लेंथ को मैंने बोल दिया कि पी है, इसकी लेंथ को मैंने बोल दिया कि ये भी पी है, ऑब्वियसली लेंथ ऑफ टेंजेंट बराबर होते हैं। ये क्यू और क्यू मान लो, ये आर और आर मान लो। जैसे ही आपने लिखा, आपने कहा कि सेमी पेरीमीटर क्या होगा यहाँ पर, वो होगा P plus Q plus R, होगा या नहीं होगा? यस, बड़े वाले ट्रायंगल में P plus Q plus R बनेगा सेमी पेरीमीटर, क्योंकि पेरीमीटर का हाफ होता है। और ये वैल्यू कितनी होगी, thirteen plus fifteen plus fourteen, forty two by two, twenty one. Q plus R आपको यहाँ दिया हुआ है फिफ्टीन, अगर ये फिफ्टीन यहाँ रखा आपने तो पी की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स। पी की वैल्यू अगर सिक्स आ गई तो मैंने कहा ये वैल्यू सिक्स हो गई और ये वैल्यू भी आपकी सिक्स हो गई।
अब अगर आपको सर्कल की बेसिक प्रॉपर्टी याद हो जो मैंने आपको पढ़ा रखा है, और वो मैंने आपको यही बता रखा है कि अगर ये पॉइंट ए है, यहाँ से टेंजेंट डाला आपने, और ये पी है और ये क्यू है, और ये पॉइंट कुछ भी कह लो आप, बी है और सी है, तो A P plus A Q जो होता है आपका वो कुछ भी नहीं होता है, ये पेरीमीटर होता है, पेरीमीटर होता है ट्राइंगल ए बी सी का। कैसे? ए पी का मतलब क्या है, बी पी भी जुड़ा हुआ है ए बी में, बी पी इसके बराबर हो जाता है, सी क्यू आपका इसके बराबर हो जाता है, तो आप ए पी और ए क्यू अगर सम निकाल लो तो ए बी सी का पेरीमीटर निकाल लिया आपने, समझ लो। तो यहाँ पर A P plus A Q कितना है, ट्वेल्व के बराबर है, तो ट्वेल्व अगर ट्राइंगल का पेरीमीटर हो गया तो आपको ये हो गया five x plus D E, D की वैल्यू क्या आ गई आपकी, twelve minus five x, D अगर आपका ट्वेल्व माइनस फाइव एक्स आ गया, ठीक है, ट्वेल्व माइनस फाइव एक्स आ गया, तो अब इस क्वेश्चन में क्या बाकी रह गया आपका? इस क्वेश्चन में आपका सिर्फ बाकी ये रह गया है कि आप कोसाइन रूल से बड़े वाले ट्रायंगल में पहले कॉस थीटा निकाल लो, क्योंकि तीनों साइड्स मालूम है, और यहाँ पर इसमें लगा दो तो ये बन जाएगा आपका nine x square plus four x square minus D को मैं के बोल देता हूँ, k square divided by two into three k into two k, ठीक है। अब जो बड़े वाले ट्राइंगल से आप कॉस थीटा निकालोगे रख दो, एक्स में आपकी जो वैल्यूज़ हैं यहाँ पर ध्यान से आपको देखना है कि जो आपकी एक्स में वैल्यूज़ हैं, एक्स आपका एक वेरिएबल है और जो डी ई आपका के है वो भी आपको पता है actually, three k into two k तो ये रहेगा ही, sorry three x into two x रहेगा, ये three x into two x रहेगा, और जो आपका ये वैल्यू है के वो भी आपको मालूम है ना, that is D is twelve minus five k, so twelve minus five k का होल स्क्वायर बनेगा, ट्वेल्व माइनस फाइव एक्स का होल स्क्वायर। एक्स में ही वैल्यूज़ हैं, एक्स की वैल्यू यहाँ से निकल आएगी, ठीक है। जो ऑप्शन दिए हैं वो काफ़ी क्लोज दिए हैं और जो वैल्यू आएगी वो स्क्वायर रूट में आएगी, थोड़ा अप्रॉक्सीमेट आपको करना पड़ेगा, प्लस नन ऑफ दीज भी दिया हुआ है, तो ये कैलकुलेशन को बिल्कुल ये कैलकुलेशन इंटेंसिव क्वेश्चन है। बट बिलीव मी अगर एग्जाम में ये सवाल आएगा तो पहली बात तो ऑप्शन इतने करीब नहीं आते हैं, ऑप्शन दूर दूर होते हैं और नन ऑफ दीज भी नहीं होता है आपके यूजुअली एग्जाम में, तो वहाँ पर एसरटेन करना आसान होगा। तो अभी आप पैनिक मत होना, प्रोसेस मैंने बता दिया, इसको आप सॉल्व कर लो, ठीक है। और एक्यूरेसी जो ऑप्शन की है बहुत एग्जैक्ट, उस पर ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, ठीक है। रफली आइडिया लगाने की कोशिश करना और देखना कौन सा आंसर आ रहा है, क्योंकि एग्जाम में जब भी ये सवाल आएगा तो इतने इतने क्लोज ऑप्शंस नहीं होंगे, ठीक है। यहाँ पर आपकी कैलकुलेशन मैं आप पे छोड़ रहा हूँ, कॉस थीटा निकाल के एक्स की वैल्यू आप निकाल लो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये लेसन काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा होगा और आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you, have a great time, thank you so much.